नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है भक्ति मंत्र में। दोस्तों, आप सभी को श्री कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी के जीवन में भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद सदैव बनी रहे। दोस्तों, श्री कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार भगवान विष्णु के आठवें अवतार श्री कृष्ण के अवतरण के दिवस के रूप में मनाया जाता है। जन्माष्टमी के दिन आधी रात को भगवान श्री कृष्ण का जन्म हुआ था और अष्टमी के दिन रात को भगवान श्री कृष्ण की पूजा होती है। इसके साथ ही उनको खास भोग चढ़ाया जाता है। इस पवित्र दिन पर बहुत सारे प्रसाद तैयार किए जाते हैं और सनातन धर्म में श्री कृष्ण जन्माष्टमी के त्योहार को बहुत ही भव्य रूप से मनाया जाता है। दोस्तों, इस दिन कान्हा को छप्पन भोग भी लगाए जाते हैं। वैसे तो लड्डू गोपाल की पूजा करने के बहुत सारे नियम हैं, पर सबसे ज़्यादा जिस नियम का ध्यान रखना हर किसी को आवश्यक होता है वो है लड्डू गोपाल को भोग लगाना। कहते हैं कि लड्डू गोपाल को दिन में चार बार भोग लगाना चाहिए। दोस्तों, अगर आपके घर में लड्डू गोपाल विराजमान है तो ये जानकारी आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो दोस्तों, चलिए जानते हैं घर में विराजमान लड्डू गोपाल को आप किस तरह से भोग लगा सकते हैं और किस तरह से उनका आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपने अपने घर में लड्डू गोपाल को रखा है तो लड्डू गोपाल को सबसे पहला भोग सुबह उठते ही लगाएं। सुबह छः या सात बजे के बीच में सबसे पहले आप घंटी बजाएं। अगर घंटी नहीं बजाते हैं तो ताली बजाते हुए भगवान लड्डू गोपाल को बच्चों की तरह जगाएं। फिर इसके बाद उन्हें दूध पिलाएं, भोग लगाएं। जो दूध का भोग आपने लगाया है उस दूध का इस्तेमाल आप चाय में कर सकते हैं। इसके बाद आप दूसरा भोग स्वयं स्नान करके और उसके बाद लड्डू गोपाल को स्नान करवाने के बाद लगाएं। लड्डू गोपाल को साफ कपड़े पहनाएं, तिलक लगाएं, तुलसी जरूर चढ़ाएं। इसके बाद दूसरा भोग लगाएं। भगवान श्री कृष्ण को माखन, मिश्री, लड्डू आदि बहुत प्रिय हैं, इसलिए श्री कृष्ण भगवान को इन सभी चीज़ों का भोग लगाएं। जो भी आपके पास प्रसाद है, फल फ्रूट है, उसका भोग आप लड्डू गोपाल को लगाएं। इसके बाद तीसरा भोग दोपहर के समय लड्डू गोपाल को लगाएं। ये भोग भगवान को भोजन का लगाएं जो स्वयं के लिए आपने बनाया है। इस बात का आप अवश्य ध्यान रखें कि भोजन में लहसुन और प्याज का उपयोग न हो, भोजन शुद्ध और सात्विक हो। यदि भोजन में लहसुन और प्याज का प्रयोग करते हैं तो आप लड्डू गोपाल के लिए मीठी पूरी बना लें या पंजीरी का भोग लगाएं।
इसके बाद आप शाम को लड्डू गोपाल को चौथा भोग लगाएं। इस भोग में आप मखाना, मेवा, काजू, बादाम, किशमिश, माखन, मिश्री आदि का भोग आप लगा सकते हैं। अगर ये सब चीज़ें उपलब्ध ना हो तो सिंपल तरीके से आप रोटी बनाएं। दूध में चीनी डालकर रोटी, दूध, चीनी का ही भोग लगाएं। सबसे पहले लड्डू गोपाल को भोग लगाएं। लड्डू गोपाल को शयन करवाएं। इस बात का आप विशेष रूप से ध्यान रखें कि भगवान को सुलाने से पहले दूध का भोग जरूर लगाएं। आप लड्डू गोपाल को पंचामृत का भी भोग लगा सकते हैं। इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें कि जो भी चीज़ों का आप भोग लगाएं उसमें तुलसी का पत्र अवश्य डालें। दोस्तों, अगर आपने अपने घर में लड्डू गोपाल रखा है तो उनका विधिवत पूजन करें, उनका विधिवत आदर करें। जिस प्रकार से आप अपने बच्चे की देखभाल करते हैं, ठीक उसी प्रकार से लड्डू गोपाल की सेवा करें। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ ये जानकारी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। आप अपने विचार कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस भी करें, जिससे आने वाली नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। मिलते हैं कुछ और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।